इस वीडियो में हम frontal lobe syndrome के पार्ट टू को देखेंगे, यानी frontal lobe syndrome part one में आपने जो भी symptoms देखे थे frontal lobe damage के, उसके आगे का हिस्सा हम इस वीडियो में कवर करेंगे। एक अगला सिम्टम जो frontal lobe lesions की वजह से दिखता है वो है strategy formation में दिक्कत। तो कुछ नई रणनीति बनाने में, कुछ नई प्लानिंग करने में उन लोगों को दिक्कत हो जाती है जिनके frontal lobe में damage हुआ हो। ऐसे लोग किसी नई परिस्थिति में जहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए किसी नई तरह की प्लानिंग करनी हो, स्ट्रेटेजी बनानी हो, वहाँ पे ऐसे लोगों को समस्या समझ में आती है। उदाहरण के लिए टिम शैलिस और मार्गरेट इवांस ने 1978 में अपने एक अध्ययन में जो पार्टिसिपेंट्स थे जिनके frontal lobe में damage था, उनसे सवाल किए, कुछ रीजनिंग के, कुछ तर्क शक्ति के सवाल किए जो जनरल नॉलेज पे बेस्ड था, लेकिन उसमें तुरंत कोई क्लियर कट सोल्यूशन नहीं मौजूद था। ऐसी परिस्थितियों में frontal lobe पेशेंट्स अजीबो-गरीब जवाब देते हैं, अजीबो-गरीब रिस्पॉन्स या प्रतिक्रिया देते हैं और बहुत ही खराब परफॉर्मेंस करते हैं ऐसे टास्क पर। आगे चल के शैलिस और बर्गस ने उन्नीस सौ इक्यानवे में एक अध्ययन किया जिसमें उन्होंने पेशेंट्स को एक डिनर पार्टी प्रॉब्लम दिया। इसमें क्या होता है कि सब्जेक्ट्स को एक लिस्ट दी जाती है, कुछ छह कामों की लिस्ट रहती है कि ये सारे काम आपको करने हैं, जैसे ब्रेड खरीदना। इस तरह के छह कामों की लिस्ट उन्हें दी जाती है और उनको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि ये सारे काम खत्म करके पंद्रह मिनट के बाद आपको एक निश्चित स्थान पर मिलना है या वहां पहुंचना है। इस क्रम में, इन छह टास्क को करने के क्रम में चार प्रश्न भी होते हैं जिनके उन्हें जवाब देने होते हैं, जो कि बहुत ही सामान्य तरह के प्रश्न होते हैं, जैसे एक पाउंड टमाटर का क्या दाम होगा या एक केजी टमाटर का या किसी और फल सब्जी का कितना दाम अभी है। इस तरह के प्रश्नों का जवाब भी उन्हें ढूंढ कर आना होता है। उन्हें सख्त हिदायत दी जाती है कि उन्हें किसी भी दुकान के अंदर बेवजह नहीं घुसना है, कोई सामान नहीं खरीदना है बेवजह। अगर जो चीजें उसमें लिस्ट में लिखी हो कि ये चीजें आपको काम करनी है, उसमें कुछ लिखा हो कोई चीज परचेज करनी है तो ही जाना है, और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी ये सारे काम खत्म करके नियत स्थान पे पहुंचना है, लेकिन हड़बड़ी नहीं करनी है। कोशिश करना है कि आराम से करते हुए भी जितनी जल्दी जल्दी ये काम खत्म कर सके उतना करना है। अब आमतौर पे ये काम बहुत आसान है, किसी भी आम व्यक्ति के लिए काम आसान है, लेकिन ये सिंपल सा काम भी frontal lobe वाले पेशेंट्स के लिए मुश्किल हो जाता है। वो ये काम नहीं कर पाते हैं, वो कई सारे नियम तोड़ते हैं, जैसे कि बताया गया कि दुकानों में बेवजह नहीं घुसना है तो वो घुस जाएंगे उसमें। और जो अध्ययन किया गया उसमें तीन frontal lobe पेशेंट्स थे, उनमें से दो ने कम से कम चार टास्क करने में असमर्थता जताई या वो नहीं कर पाए वो काम।
और ऐसा नहीं है कि उन्हें इंस्ट्रक्शंस नहीं समझ में आए थे, उन्हें समझ में नहीं आया था कि करना क्या है। जब उनसे मौखिक तौर पे पूछा गया तो उन्होंने सारे जो भी निर्देश दिए गए थे उनको बहुत ही सही तरह से समझाया और ये भी उनके व्यवहार से समझ में आया कि वो करना भी चाह रहे हैं काम को नियम से, पूरे प्रोसेस को फॉलो करते हुए सही से करने की इच्छा भी जता रहे हैं और कर भी रहे हैं, प्रयास भी कर रहे हैं, फिर भी ये सिंपल से काम वो नहीं कर पा रहे हैं। तो शैलिस एंड बर्गेस ने बताया कि frontal lobe का एक सामान्य काम ये होता है कि वो बिहेवियर की प्लानिंग में कार्य करता है। जो व्यवहार करना है किसी परिस्थिति में उसकी रणनीति तय करता है, उसके लिए प्लानिंग करता है। और ये खासकर तब जरूरी हो जाता है जब आप किसी नवीन परिस्थिति में हो, किसी नए तरह के सिचुएशन में हो। इसके विपरीत जो रूटीन सिचुएशन, जो रोजमर्रा के जीवन में जो काम करने होते हैं, जहाँ कुछ नयापन नहीं है, वैसे काम करने में frontal lobe पेशेंट को दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि वो काम इतने प्रैक्टिस हो चुके हैं, रोज नियम से वो काम करना है, उठना है, चाय बनाना है, कपड़े धोने हैं, कुछ भी इस तरह का जो रूटीन काम है वो वो कर लेते हैं, क्योंकि वो एकदम प्रैक्टिस हो चुका है अच्छे से। लेकिन जहाँ पे कोई नई तरह की परिस्थिति सामने आ जाए या नई तरह की प्रॉब्लम सामने आ जाए जिसका कि सोल्यूशन चाहिए, वहाँ पे ऐसे पेशेंट्स को काफी दिक्कत होती है। दूसरा इशू जो आता है frontal lobe पेशेंट्स में वो है एनवायरमेंटल कंट्रोल ऑफ बिहेवियर। पर्यावरणीय कारक हमारे व्यवहार को प्रभावित करते हैं, नियंत्रित करते हैं, लेकिन frontal lobe पेशेंट्स में ये भी समस्या होती है, वो पर्यावरण के कारकों से, बाहरी कारकों से फीडबैक लेके अपने व्यवहार में निश्चित परिवर्तन जो करने की जरूरत है वो नहीं कर पाते हैं। और ये चीज कई तरह से प्रदर्शित होती है उनके व्यवहार में, जिसमें से एक है रिस्पॉन्स इनहिबिशन, यानी ऐसे पेशेंट्स अपने प्रतिक्रिया को नियंत्रित नहीं कर पाते हैं, प्रतिक्रिया को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, इनहिबिट नहीं कर पाते, यानी रोक नहीं पाते हैं। कई तरह के टेस्ट ऐसे हैं जो करके देखा गया है कि frontal lobe पेशेंट्स अपने व्यवहार को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, जहाँ जरूरत है वहाँ अपने व्यवहार को नियंत्रित नहीं कर पाते हैं, रोक नहीं पाते हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण मिलता है विस्कॉन्सिन कार्ड सॉर्टिंग टेस्ट में, जो एक स्टैंडर्ड नैदानिक परीक्षण है जो frontal lobe पेशेंट्स के दिमाग में जो damage है उसको पता करने के लिए काम में आता है। यहाँ राइट साइड में आप देख पा रहे हैं जो विस्कॉन्सिन कार्ड सॉर्टिंग टेस्ट है, उसमें कार्ड्स जो होते हैं खेलने वाले ताश के पत्ते जैसे कुछ कार्ड्स होते हैं। किस तरह के कार्ड्स होते हैं उसका एक उदाहरण आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये कार्ड्स जो होते हैं ये तीन तरह से भिन्न होते हैं। कई सारे कार्ड्स होते हैं, जितने यहाँ दिखाए हैं सिर्फ उतना ही नहीं, बहुत सारे कार्ड्स होते हैं और ये तीन रूप में भिन्न होते हैं एक दूसरे से। या तो रंग में, जो भी उस पर आकृति बनी हो उसका रंग अलग-अलग होगा, जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं पिक्चर में कोई लाल है, काला है, नीला है, हरा है। या उसके फॉर्म में, यानी डिजाइन्स अलग-अलग होती हैं, आकृतियाँ अलग होती हैं, कहीं सर्कल बना है, कहीं स्क्वायर बना है, कहीं स्टार बना है, इस तरह से।
या तीसरी चीज जो भिन्न हो सकती है वो है इन आकृतियों की संख्या। कहीं तीन है, चार है, दो है, एक है, इस तरह से भी अलग हो सकती है। जो हमारा प्रयोज्य होता है उसका क्या काम होता है कि उसे इन कार्ड्स को एक निश्चित क्रम में अरेंज करना होता है। सबसे पहले क्या किया जाता है, उसके सामने कोई चार कार्ड रख दिए जाते हैं। जैसे मान लीजिए बगल में जो तस्वीर दिखाई गई है उसमें ऊपर के जो चार कार्ड हैं वो हमने प्रयोज्य के सामने रख दिए। अब उसको बोला जाता है कि बाकी बचे हुए कार्ड्स का जो ढेर है उसमें से एक एक कार्ड निकालकर आप इन हर एक कार्ड के नीचे लगाते जाइए चार चार के क्रम में, जैसे यहाँ पर बाकी कार्ड लगे हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे ये चीज होती है कि हम पहले से ही प्रयोज्य को नहीं बताते कि आपको किस आधार पे कार्ड्स लगाने हैं, बस हम उसे ये बताते हैं कि उसने सही जवाब दिया या गलत। तो मान लीजिए अब प्रयोज्य पहला कार्ड उठाएगा, उसने सोचा कि मान लीजिए ऊपर के जो कार्ड चार लगे हुए हैं जरूर वो उसको लग सकता है कि रंग के आधार पे तो नहीं है, तो उसने कार्ड्स को रंग के आधार पे मान लीजिए अरेंज करना शुरू किया कि काले के नीचे काला रख रहे हैं, लाल के नीचे लाल रख रहे हैं, इस तरह। और जो परीक्षक है वो क्या करेगा, जैसे ही व्यक्ति ने एक कार्ड रखा वो बस बोलेगा सही या गलत। सही बोला तब तो ठीक है, गलत बोला तो फिर प्रयोज्य सोचने लग जाता है कि अच्छा लगता है कि ये उत्तर नहीं है, लगता है कि कलर के आधार पर नहीं रखना, कहीं ऐसा तो नहीं कि संख्या के आधार पर रखना है। फिर वो दूसरे कार्ड्स उसी हिसाब से रखने लगता है संख्या के आधार को देखते हुए। अगर उसने सही किया तो जो परीक्षक है वो बोलेगा सही, अगर नहीं तो फिर बोलेगा गलत। तो इसी तरह से ट्रायल एंड एरर मेथड से प्रयोज्य समझता है कि किस आधार पर कार्ड रखना है। जब उसे समझ में आ जाता है कि अच्छा जब हम इस कलर के हिसाब से या इस चीज के हिसाब से रख रहे हैं तो उसे सही बोला जा रहा है, तो फिर उसी हिसाब से वो कार्ड एक के बाद एक रखने लगता है। इसमें पहला उत्तर सही होता है कलर, पहले बार कलर सही उत्तर होता है, लेकिन उसे बताया नहीं जाता। जब वो कलर के हिसाब से रखना शुरू करता है तब परीक्षक बोलते हैं कि ये सही आप रख रहे हैं। कलर के हिसाब से अभी वो कार्ड्स रखते जाएगा रखते जाएगा, कुछ 10-12 ट्रायल के बाद अचानक से फिर कलर का ही रख रहा है, लेकिन अब परीक्षक गलत गलत ऐसे बोलना शुरू कर देगा हर कार्ड के लिए। तो अब बिना बताए प्रयोज्य को अचानक से नियम परिवर्तित हो जाता है। अब कलर की बजाय सही उत्तर हो जाता है आकृति, फॉर्म, कि कौन सी डिजाइन बनी है। अब उसे डिजाइन के हिसाब से अरेंज करना है, कलर या संख्या को दरकिनार करते हुए। जैसे मान लीजिए अगर स्टार बना हुआ है तो अब उसे सारे स्टार वाले ही कार्ड रखने हैं, चाहे कलर कुछ भी हो, चाहे कितनी भी संख्या में स्टार हो, क्योंकि यहाँ अब आकृति सही जवाब हो गया। जब वो ये पकड़ लेगा कि अच्छा डिजाइन के हिसाब से अब हो रहा है, तो वो डिजाइन वाले कार्ड एक साथ रखने लगेगा, जिस डिजाइन पे जो वाला कार्ड रखना है उसके अकॉर्डिंग रखने लगेगा, और उसको परीक्षक हर प्रयास में सही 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 ऐसे बोलते जाएगा। एक समय आएगा जब अचानक फिर से बिना बताए प्रयोज्य को नियम बदल जाता है। अब नियम हो जाता है संख्या, जो भी डिजाइन है उसकी संख्या क्या है। तो अब जब वो संख्या के हिसाब से रखना शुरू करेगा तब बोला जाएगा सही, किसी और आधार पे रख रहा है, रंग के आधार पे या आकृति के आधार पे, तो बोला जाएगा गलत।
तो इस तरह संख्या के आधार पे वो रखते रहता है और फिर कुछ समय बाद नियम फिर चेंज हो जाएगा, फिर कलर हो जाएगा और ये इसी तरह चक्र चलता रहता है। पहले कलर से शुरू होते हुए फिर जाता है आकृति पे, फिर जाता है संख्या पे, फिर रंग पे आता है, फिर आकृति, फिर संख्या, ऐसे चलता रहता है। तो ये टास्क बहुत टफ नहीं है एक आम इंसान के लिए। कुछ गलतियाँ करने के बाद वो सही ट्रेंड पकड़ लेते हैं कि क्या चीजें करनी है। लेकिन frontal lobe वाले जो पेशेंट्स होते हैं उन्हें इस कार्ड टेस्ट में बहुत ही समस्या आती है। Frontal lobe वाले पेशेंट्स अपनी रणनीति में करेक्शन नहीं कर सकते। उन्हें फीडबैक मिल रहा है परीक्षक की तरफ से कि अब वो गलतियाँ कर रहे हैं तो उन्हें शायद परिवर्तन करना चाहिए अपने कार्ड रखने की रणनीति में, लेकिन वो ये चीजें नहीं कर पाते हैं। वो शुरुआत कर रहे हैं, मान लीजिए उन्होंने सही डिटेक्ट कर लिया कि चलो अब कलर के हिसाब से रखना है, अब वो रखते जाएँगे, सौ कार्ड्स तक कलर के हिसाब से रखते जाएँगे, भले परीक्षक बोलता जा रहा है नहीं गलत गलत गलत, लेकिन वो फिर भी कार्ड्स रखते जाएँगे तब तक जब तक टेस्ट खत्म न हो जाए। और ऐसा नहीं है कि उन्हें पता नहीं होता है कि अब नियम बदल गया है, अब दूसरे आधार पर रखना है, जैसे मान लीजिए आकृति के आधार पर रखना है, उन्हें ये पता होता है, तब भी वो अपने व्यवहार को नियंत्रित नहीं कर पा रहे हैं और बदल नहीं पा रहे हैं और पहले ही वाला काम करते जा रहे हैं, कलर के हिसाब से कार्ड्स रखते जा रहे हैं। एक व्यक्ति जो frontal lobe damage जिसको था और वो ये टेस्ट कर रहा था, वो करने के दौरान बोलते भी जा रहा है, कार्ड एक एक करके रखते जा रहा है और बोलता भी जा रहा है कि अब शायद आकृति के हिसाब से कार्ड्स रखने हैं और मैं कलर के हिसाब से रख रहा हूँ, ये मैं गलत कर रहा हूँ और ये कार्ड भी गलत, अब ये भी गलत, ये भी गलत। वो बोल रहा है ये चीज, उसे पता है, उसे महसूस हो रहा है कि उसने गलती की है, उसे दूसरी तरह से रखना है। वो जानते हुए भी वो अपना व्यवहार नियंत्रित नहीं कर पा रहा है, उसमें परिवर्तन नहीं कर पा रहा है। तो इस तरह का जो बिहेवियर है ये frontal lobe पेशेंट्स में बहुत ही आम बात है। वो अपने रिस्पॉन्स देने की स्ट्रेटजी को चेंज नहीं कर पाते, उनके व्यवहार में लचीलापन नहीं होता है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है, जो कि frontal lobe का काम है। और क्योंकि उनके frontal lobe में damage है इसलिए वो ये चीजें नहीं कर पाते हैं। मिलनर ने जो अध्ययन किए हैं उसमें ये पता चला है कि ये कार्ड सॉर्टिंग टेस्ट में जो समस्या समझ में आ रही है frontal lobe पेशेंट्स को कि वो अपने व्यवहार में लचीलापन नहीं ला सकते हैं, वो व्यवहार को परिवर्तित नहीं कर पा रहे हैं बाहरी फीडबैक जो मिल रहा है उसके अनुसार। ऐसा तब देखने में आता है जब frontal lobe के ब्रॉडमैन्स एरिया नाइन में damage हो, खासकर बाएँ गोलार्ध में, लेफ्ट hemisphere में। और वो ब्रॉडमैन्स एरिया नाइन कौन सा हिस्सा होता है जिसे हम कहते हैं डोर्सोलेटरल prefrontal cortex. ऐसा नहीं है कि लेफ्ट frontal lobe में किसी और हिस्से में damage होगा तब, या तो राइट frontal lobe में damage होगा तब इस तरह का व्यवहार नहीं दिखाई देगा, दिखाई देता है लेकिन थोड़ा कम तीव्रता का। लेकिन सबसे ज्यादा ये व्यवहार कब साफ-साफ दिखता है? जब ब्रॉडमैन एरिया नाइन यानी डोर्सोलेटरल prefrontal cortex में damage हुआ हो, और वो भी कहाँ? बाएँ गोलार्ध में।
इसी तरह से अपने रिस्पॉन्स को, अपनी प्रतिक्रिया को नियंत्रित न कर पाने वाला जो व्यवहार है, जो frontal lobe में damage की वजह से दिखाई देता है, ये एक और टेस्ट में देखा जा सकता है, जिसे कहते हैं स्ट्रूप टेस्ट। स्ट्रूप टेस्ट में क्या होता है, एक लिस्ट होती है शब्दों की। ये शब्द क्या होते हैं, रंगों के नाम लिखे होते हैं, लेकिन जिस रंग का नाम होता है उस रंग की स्याही में नहीं लिखा होता है, किसी और रंग की स्याही में लिखा होता है। जैसे आप यहाँ उदाहरण में देख पा रहे हैं स्ट्रूप टेस्ट में, यहाँ पर जो भी नाम लिखे हुए हैं कलर के, वो या तो उस कलर में या किसी और कलर में लिखे हुए हैं, आमतौर पर किसी और कलर में लिखे होते हैं। जैसे पहला नाम आप देख रहे हैं रेड लिखा हुआ है, लेकिन रेड रेड इंक में ही लिखा हुआ है, लाल रंग की स्याही में ही लिखा हुआ है, मतलब जो कलर का नाम है उसी कलर में वो लिखा भी हुआ है। लेकिन बाकी उदाहरण देखिए, ब्लू जो है वो ब्लू कलर में नहीं लिखा हुआ है, ग्रीन कलर में लिखा है। ग्रीन शब्द जो है वो येलो कलर में लिखा हुआ है। पर्पल शब्द रेड कलर में लिखा हुआ है, ऑरेंज ग्रीन कलर में लिखा हुआ है। अब जो रेड लिखा हुआ है ये ब्लू कलर में लिखा हुआ है और पर्पल ऑरेंज कलर में लिखा हुआ है। तो इस तरह से कलर्स के नाम की लिस्ट होती है, लेकिन वो कलर्स के जो नाम होते हैं वो अपने ही कलर के रंग में नहीं लिखे होते, किसी और कलर के रंग में लिखे होते हैं। और जो प्रयोज्य होता है हम उसे क्या काम देते हैं कि आपको इस लिस्ट को जितना तेजी से हो सके पढ़ना है, लेकिन कैसे पढ़ना है, आपको शब्द जो लिखा है वो नहीं उच्चारण करना है, जिस रंग में लिखा है वो उच्चारण करना है, जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी। यानी आपको red, blue, green, purple, orange, red, purple ऐसे नहीं पढ़ना है, आपको इंक जो है जिस कलर में लिखा है वो पढ़ना है, यानी red, green, yellow, red, green, blue, orange ऐसे करके पढ़ना है। जितनी जल्दी हो सके पूरी लिस्ट आपको पढ़नी है। अब यहाँ पे सही रिस्पॉन्स क्या होगा, सही प्रतिक्रिया क्या होगी, आपको लगेगा ये टेस्ट करने के दौरान कि आपको बार-बार ऐसा लग रहा है कि आप पढ़ जाएँगे, शब्द जो लिखा है वो शब्द पढ़ जाएँगे, क्योंकि ये हमारी डोमिनेंट टेंडेंसी है, जो शब्द लिखा है वो पढ़ने की प्रवृत्ति हमको ज्यादा होती है। लेकिन आपको पता है कि आपको ये नहीं करना है तो आप उसको जानबूझ के नियंत्रित करते हैं और शब्द के रंग पर ध्यान देके उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। ये टास्क जो है आम इंसानों के लिए भी, सामान्य व्यक्तियों के लिए भी थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन जो वैसे पेशेंट्स हैं जिनके frontal lobe में damage है और खासकर बाएँ गोलार्ध के frontal lobe में, यानी लेफ्ट frontal lobe में, वो इस टास्क में बहुत ही खराब प्रदर्शन करते हैं। एक दूसरी समस्या जो frontal lobe पेशेंट्स में देखी जा सकती है वो है risk taking और रूल ब्रेकिंग। ऐसे पेशेंट्स बेवजह के रिस्क लेते हैं और नियमों को भी तोड़ते हैं। Frontal lobe पेशेंट्स में देखा गया है कि इस तरह की प्रवृत्ति ज्यादा होती है कि वो निर्देशों का पालन नहीं करते।
और ये प्रवृत्ति जो है, ये बाकी तरह के brain damage वाले पेशेंट्स में, यानी जिनके किसी और lobe में damage है, frontal lobe को छोड़कर, उनमें भी ये प्रवृत्ति उतनी नहीं दिखाई देती जितना कि frontal lobe पेशेंट्स में दिखाई देती है। यानी frontal lobe किसी न किसी प्रकार से सही तरह का व्यवहार करने, रिस्क फ्री व्यवहार करने और नियमों का पालन करने के लिए भी उत्तरदायी होता है। मिलनर ने कुछ अध्ययन किए जिसमें उन्होंने देखा कि स्टाइलस मेज लर्निंग के जो भी टेस्ट होते हैं, उसमें frontal lobe वाले पेशेंट्स बहुत ही खराब प्रदर्शन करते हैं। स्टाइलस मेज लर्निंग जैसा कि आप नीचे देख पा रहे हैं, ये महिला जो एक टेस्ट कर रही हैं, आपने शायद पहले किया भी होगा। इसमें क्या होता है, एक लकड़ी का बोर्ड होता है जिसमें कई सारे मेटालिक पॉइंट्स होते हैं, मेटल के बने होते हैं, धातु के पॉइंट्स होते हैं और एक स्टाइलस कलम होती है जैसे इस महिला ने पकड़ी हुई है। इसको जैसे ही हम किसी धातु वाले पॉइंट से टच कराते हैं तो सर्किट पूरा हो जाता है और वहाँ पे या तो बजर बजेगा, तीखी आवाज होगी कुछ, या कोई आवाज नहीं होगी। इसमें काम क्या होता है कि महिला जिधर बैठी है उस तरफ से शुरू करते हुए एक सही रास्ता ढूंढते हुए ऊपर तक आखिरी रो तक जाना होता है और ये सही रास्ता कहीं बना नहीं होता है, आपको प्रयास कर करके और गलतियाँ कर करके सीखना होता है। ट्रायल एंड एरर मेथड से आपको सीखना होता है। इसमें इसमें होता क्या है कि जैसे ही आप किसी पॉइंट पर अपना ये स्टाइलस कलम रखेंगे, अगर वो सही रास्ते पर पड़ रहा है तो कोई आवाज नहीं होगी, लेकिन आपने गलत जगह पेन से टच कर दिया तो बजर बजता है, यानी वो गलत रास्ता है, वहाँ से आपको नहीं जाना है। तो जब ऐसा हो कि बजर बजे, चाहे आप किसी भी स्टेज पे हैं, तो आपको वहाँ से आगे बढ़ने के बजाय बिल्कुल पहले रो में एकदम नीचे आ जाना होता है और शुरू से शुरुआत करनी होती है। और बजर इसी का इशारा करता है कि यहाँ आपने गलती कर दी, आप फिर से शुरू करिए इस टेस्ट को। लेकिन जिन पेशेंट्स में frontal lobe में damage होता है वो इस बजर की आवाज को दरकिनार करके आगे चलते जाते हैं और, और गलतियाँ करते जाते हैं, यानी वो इस नियम का पालन नहीं करते कि जब बजर बजेगा तो आपको फिर शुरुआत से शुरू करना है। लॉरी मिलर ने एक और टेस्ट किया जिसमें उन्होंने अपने प्रयोज्यों को कुछ हिंट्स दिए, कुछ चीजें बताई जिसके आधार पर उन्हें कुछ शब्दों को गेस करना था। कुछ आधी अधूरी जानकारी देके उसके आधार पे प्रयोजकों को बोला कि आप इस शब्द को गेस करिए जिसके बारे में हम ये आपको डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं। जो भी सब्जेक्ट्स थे, अगर वो शब्द नहीं पहचान पाते थे तो उनको कुछ और हिंट दिए जाते थे, पर हर हिंट के साथ अगर वो फिर उसके बाद पहचानेंगे शब्द को तो कम पॉइंट्स मिलते थे। जितने ज्यादा हिंट दिए जाएँगे उतने पॉइंट्स घटा दिए जाते थे। और अगर उसके बाद भी या बिना हिंट लिए भी अगर व्यक्ति ने गलत शब्द बताया, सही नहीं बताया, तो कोई पॉइंट नहीं मिलते थे।
उन्होंने पाया कि frontal lobe पेशेंट्स जो हैं, वो ज़्यादा रिस्क लेते हैं, वो कई सारे हिंट्स लेते हैं और फिर गलतियाँ भी ज़्यादा करते हैं। यानी रिस्क लेने की प्रवृत्ति frontal lobe पेशेंट्स में काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन ये देखा गया कि वैसे frontal lobe पेशेंट्स जिनके frontal lobe के साथ साथ टेम्पोरल lobe शंखपाली में भी damage था, ऐसे पेशेंट्स बहुत ही ज़्यादा रिस्क लेने वाले थे। सबसे ज़्यादा risk taking व्यवहार इन्हीं में दिखाई दिया। बेचारा और कलीग्स उनके जो थे, उनके जो सहकर्मी थे, उन्होंने ईयर 2000 में एक अध्ययन किया। उन्होंने एक गैम्बलिंग टास्क किया, एक जुए का खेल खिलाया पार्टिसिपेंट्स को। इसमें वो देखना चाहते थे कि वो कितना रिस्क लेते हैं इस गेम में, और वो ये भी देखना चाहते थे कि हमारे frontal lobe में जो orbitofrontal cortex नामक एरिया होता है, इसका क्या रोल है, इसकी क्या भूमिका है रिस्क लेने की प्रवृत्ति में। इन्होंने इन्होंने सब्जेक्ट्स को एक बहुत ही अलग तरह का कार्ड गेम खिलाया। इसमें कार्ड्स होते थे, ताश के पत्ते जैसे ही कुछ कार्ड्स होते थे, और इसमें कार्ड्स का चार सेट दिया गया, उनको चार डेक अलग अलग दिए गए। इसमें इन्हें बोला गया कि कुछ कार्ड्स हैं जिसको आप उठाएँगे तो आपको पचास डॉलर का फायदा होगा, कुछ कार्ड्स हैं जिसको उठाने पे आपको सौ डॉलर का फायदा होगा, पर कुछ कार्ड्स हैं जिनको आप उठाएँगे तो आपको पचास डॉलर का नुकसान हो जाएगा, और कुछ दूसरे कार्ड्स हैं उनको अगर आप पिक करेंगे तो आपको सौ डॉलर का नुकसान हो जाएगा। इस टेस्ट को खेलने के लिए इन्होंने शुरुआत में हर प्रयोज्य को दो हजार डॉलर दिए। इन प्रयोज्यों को निर्देश दिया गया कि आपको दो हजार डॉलर दिए गए हैं, इससे आपको शुरू करना है गेम, और आपको कोशिश करनी है कि जितना से जितना ज़्यादा आप कमाई इसमें कर सके, जितना ज़्यादा आप इसमें पैसे बना सके, ये प्रयास करना है। यानी उन्हें पैसे गंवाने से बचना है, वैसे कार्ड्स उठाने से जिसमें पचास डॉलर का नुकसान हो या सौ डॉलर का नुकसान हो, इससे बचने की कोशिश करनी है, और वैसे कार्ड्स उठाने हैं जिसमें उन्हें पचास डॉलर का फायदा हो या सौ डॉलर का फायदा हो। अब इसमें भी ट्रायल एंड एरर मेथड से काम करना होता था। चार डेक दिए गए थे, आप किसी से भी कार्ड उठा सकते थे, लेकिन धीरे धीरे करते करते, गलतियाँ करते करते, सही प्रयास करते करते कुछ देर में जो प्रयोज्य होते हैं उन्हें समझ में आने लगता है कि इन चार डेक में से एक खास डेक ऐसा है जिसमें से उठाओ कार्ड्स तो फायदा भी ज्यादा हो रहा है, कुछ कार्ड्स आ रहे हैं जिसमें पचास डॉलर या सौ डॉलर का फायदा हो रहा है, लेकिन कुछ कार्ड्स हैं जिसमें नुकसान भी ज्यादा हो रहा है, सौ सौ डॉलर का नुकसान भी हो जा रहा है। जबकि कुछ ऐसे कार्ड्स का डेक है या समूह है जिसमें से कार्ड्स उठाने पे फायदा कम हो रहा है, पचासी डॉलर का मान लीजिए फायदा हो रहा है, सौ डॉलर वाले कार्ड नहीं आ रहे हैं, लेकिन नुकसान भी कम ही हो रहा है। गलत वाले कार्ड आ रहे हैं तो भी पचास डॉलर ही जा रहा है, सौ नहीं जा रहा है।
अब इसमें यही चीज़ है कि ट्राई करते करते आपको फिर हिंट लग जाता है कि अच्छा किस दो डेक में से ही मुझे कार्ड उठाने हैं और बाकी दो डेक को इग्नोर करना है, उसमें से कार्ड्स नहीं उठाने हैं। और कोई भी सामान्य व्यक्ति जब ये टास्क करता है तो शुरुआत में वो चारों डेक से कार्ड उठाता है, लेकिन करते करते उसे फिर समझ में आने लगता है कि अच्छा दो डेक को बिल्कुल नहीं छूना है, इसमें फ़ायदा भी ज़्यादा है लेकिन नुकसान भी ज़्यादा हो रहा है, बाकी दो डेक से कार्ड उठाएँगे तो नुकसान कम होगा, भले फ़ायदा कम हो। तो इस तरह से जब वो समझ जाते हैं तो फिर दो ही डेक से कार्ड्स उठाते हैं और फिर उनको अल्टीमेटली ओवरऑल अंत में फ़ायदा होता है। लेकिन frontal lobe वाले जो पेशेंट्स हैं वो ये चीज़ नहीं समझ पाते, वो लगातार चारों डेक में से कार्ड्स उठाते रहते हैं और अल्टीमेटली उनको अंत में टोटल लॉस का सामना करना पड़ता है, सारे पैसे वो गवा देते हैं। इसमें देखा गया कि वैसे frontal lobe वाले पेशेंट्स जिनको फ्रंट orbitofrontal cortex में damage था, वो खासकर खराब प्रदर्शन कर रहे थे इस टास्क में और सारा पैसा अपना गवा देते थे। इसमें एक खास चीज याद रखने की ये है कि किस डेक में से कौन सा कार्ड लेने पे फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, इसका कहीं आप नोट बनाकर नहीं रख सकते एक प्रयोज्य के तौर पर। ये चीजें आपको अपने दिमाग में ही कैलकुलेट करनी है। और ये फंक्शन होता है हमारे prefrontal cortex का, जिसका कि orbitofrontal cortex एक हिस्सा है। इसीलिए ऐसे व्यक्ति सामाजिक परिस्थितियों में या व्यक्तिगत मामलों में भी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते, अच्छे से व्यवहार नहीं कर पाते, क्योंकि ये भी वो समस्याएँ होती हैं जहाँ पे, या ये वो परिस्थितियाँ होती हैं जहाँ पे भविष्य में क्या परिणाम होगा किसी व्यवहार का आप पहले से आकलन नहीं कर सकते, पूर्वानुमान नहीं कर सकते। आप आपको अंदाजे के आधार पर या सोच कर कि हाँ इसका ये परिणाम होना चाहिए, इस आधार पर आपको कार्य करना होता है। कोई फिक्स जवाब नहीं होता इसका कि फायदा होगा या नुकसान होगा। और ऐसी परिस्थितियों में frontal lobe damage वाले पेशेंट्स, खासकर जिनके prefrontal cortex में orbitofrontal एरिया में damage हो, ऐसे पेशेंट्स इन मामलों में बहुत ही खराब प्रदर्शन करते हैं। सेल्फ रेगुलेशन या आत्मनियमन, ये भी वो क्षेत्र है जिसमें समस्या आने लगती है अगर frontal lobe में damage हो जाए। Frontal lobe syndrome के पार्ट वन वाले वीडियो में आपने एमएल नाम के एक सेल्समैन की बात सुनी थी। ये वो केस था जिसमें एमएल नाम का एक सेल्स पर्सन एक orbitofrontal cortex की इंजुरी से जूझ रहा होता है और ये अपनी पत्नी को भी नहीं पहचान पाता और सोचता है कि मैंने इस महिला से शादी आखिर क्यों की थी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ऐसे व्यक्ति अपना व्यवहार नियंत्रित नहीं कर पाते परिस्थितियों में, और ये इसलिए होता है क्योंकि इनकी ऑटोनोएटिक अवेयरनेस, यानी इसकी अपनी आत्मकथा जैसी जो बात होती है, जो अपने जीवन की कहानी जो हम एक आत्मकथा के रूप में खुद के बारे में समझते हैं, हमसे खुद जुड़ी हुई घटनाएँ जो हमारे पास्ट में, हमारे अतीत में हुई हैं, उसकी जानकारी मिट जाती है, वो नॉलेज खत्म हो जाती है।
एमएल जो सेल्स पर्सन थे, उनका काम क्या था ये उन्हें अच्छी तरह से याद था। उन्हें ये भी पता था कि वो बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, कई जगहों पे उन्हें जाना पड़ता है अपने काम के सिलसिले में। लेकिन जब भी बोला जाता था कि आप अपने काम से संबंधित कोई एक पर्सनल घटनाक्रम कोई कभी हुआ हो जो आपसे जुड़ा हो, ऐसा कोई चीज़ बताइए, तो वो कभी इसका कोई उदाहरण नहीं दे पाते थे। जैसे अगर इनसे कहा जाता कि क्या आप बहुत सारे कॉन्फ्रेंसेस में जाते हैं, तो वो बोलते थे हाँ मैं जाता हूँ, कॉन्फ्रेंसेस में जाना मेरा काम है, मेरे काम का हिस्सा है। लेकिन जब उनसे कहा जाता कि कोई भी एक घटनाक्रम, कोई भी एक अनुभव आपका किसी कॉन्फ्रेंस का आपसे जुड़ा हुआ आप बताइए, तो वो नहीं बता पाते थे, क्योंकि उनकी ऑटोबायोग्राफिक मेमोरी जो थी, ऑटोबायोग्राफिक नॉलेज जो थी, उसका ह्रास हो गया था, वो damage हो गई थी। अब इसी से समझा जा सकता है कि ऐसे लोगों का जीवन कितना दूभर हो जाता होगा, कितना कठिन हो जाता होगा। जैसे आप खुद सोचिए, अगर आपसे कहा जाए कि आप जब हाई स्कूल में थे उस समय की आपकी अपनी यादें क्या आपको याद हैं, तो शायद आपको याद होंगी। लेकिन एमएल जैसे व्यक्तियों से अगर बोला जाए कि आप अपने हाई स्कूल के बारे में कोई भी पर्सनल घटना उस समय घटी हो, कोई व्यक्तिगत चीज आपके साथ हुई हो, ऐसा कुछ बताइए, तो वो आमतौर पे चीजें बता लेंगे कि हाँ हाई स्कूल ऐसा होता है, यहाँ पे ये चीजें होती हैं, लेकिन कोई पर्सनल घटनाक्रम अगर उनसे पूछा जाए तो वो नहीं बता पाएँगे। यही कारण है कि अपनी पत्नी से इनके संबंध ठीक नहीं थे, क्योंकि वो कोई भी ऐसा एग्जाम्पल, कोई भी ऐसा घटना, कोई भी ऐसा वाकया याद नहीं कर पाते थे जिसमें उनका अपनी पत्नी के साथ कोई अच्छा संबंध उनको याद आए, कोई अच्छा समय, अच्छे पल जो उन्होंने बिताए वो चीज उन्हें याद आए। इसीलिए उन्हें लगता था कि आखिर मैंने इस महिला से क्यों शादी की है। तो इस तरह की नॉलेज जो हमारी है, ऑटोनोएटिक अवेयरनेस या ऑटोबायोग्राफिक नॉलेज, ये बहुत ज़रूरी है हमारे रोज़मर्रा के जीवन के लिए, ताकि हम अपना व्यवहार सही तरह से उसके अनुरूप कर पाए। लेकिन इन लोगों में जिनके frontal lobe damage होते हैं, उनमें ये नॉलेज चली जाती है, जिसकी वजह से अपने व्यवहार में लचीलापन लाना, व्यवहार को ज़रूरत के हिसाब से परिवर्तित करना, ये करने में भी इन्हें काफ़ी समस्या आती है। एसोसिएटिव लर्निंग, जहाँ पर हम किसी दो चीज़ों को जोड़कर या उनको एक दूसरे से जोड़कर तब याद करते हैं। ये देखा गया है कि frontal lobe वाले पेशेंट्स, खासकर उनमें जिनमें बहुत ज़्यादा बड़े एरिया में frontal lobe में damage हुआ हो, ऐसे लोग बाहरी पर्यावरण के उद्दीपकों के आधार पर अपने व्यवहार को परिवर्तित नहीं कर पाते हैं, यानी ये अनुभव से नहीं सीख पाते हैं। और इसके कई सारे उदाहरण हैं जहां मिलता है कि एसोसिएटिव लर्निंग इनकी खराब होती है। जिसे लूरिया और होम्सकाया ने 1964 में कुछ पेशेंट्स के बारे में बताया कि उन्हें frontal lobe में ट्यूमर था काफी बड़े हिस्से में, और इसलिए frontal lobe उनका क्षतिग्रस्त हो गया था, damage हो गया था।
ऐसे पेशेंट्स को इतना सिंपल सा टास्क भी नहीं सिखाया जा सका कि राइट हैंड यानी रेड लाइट और लेफ़्ट हैंड यानी ग्रीन लाइट, ये दोनों चीज़ें जोड़कर आपको याद रखनी है कि राइट हैंड जब बोला जाए तो यानी उसका मतलब होगा रेड लाइट और लेफ़्ट हैंड जब कहा जाए तो उसका मतलब होगा ग्रीन लाइट। इतना सिंपल सा याददाश्त की चीज़ जो है, सीखने की चीज़ जो है, वो याद नहीं रख पाते थे। और ऐसा नहीं है कि उनको इंस्ट्रक्शंस क्लियर नहीं थे, वो ये निर्देश बता पाते थे, बोलकर समझा पाते थे, पर वो ये चीज़ें याद नहीं कर पाते थे। इसी तरह माइकल पेट्राइड्स ने 1997 में कई सारी स्टडीज़ की जिसमें उन्होंने पेशेंट्स की एसोसिएटिव लर्निंग का टेस्ट किया। इस टेस्ट का एक उदाहरण आप देख सकते हैं लेफ़्ट में। इन्होंने क्या किया, नौ तरह के हाथों के इशारों को अलग अलग कलर से जोड़ा और पेशेंट्स को ये चीज़ याद करने के लिए कहा कि जब हम इस कलर, कोई भी कलर का नाम लें तो उससे जुड़ा हुआ हाथ का इशारा आपको करके दिखाना है। तो इसके लिए क्या ज़रूरत है कि जब प्रैक्टिस कराई जा रही है तब आप इन नौ हाथ के इशारों को जिस कलर से जिसको जोड़ा गया है वो चीज़ें आप याद रख सकें। पर ऐसे पेशेंट्स इस टास्क में बहुत ही खराब परफॉर्मेंस करते थे। अब यहाँ पर एक बार लग सकता है कि हो सकता है इनकी याददाश्त में समस्या हो कि वो याद नहीं रख पाते हैं कि कौन से हाथ का इशारा किस कलर से जुड़ा हुआ है, पर ऐसा नहीं है। इसलिए क्योंकि वैसे पेशेंट्स जिनके टेम्पोरल lobe में यानी शंखपाली में damage है, जो कि जाना जाता है कि टेम्पोरल lobe में damage है तो मेमोरी की समस्या होगी, स्मृति की समस्या होगी, और वैसे पेशेंट्स स्मृति वाले टेस्ट में खराब परफॉर्मेंस करते भी हैं, लेकिन जब उनसे ये वाला टेस्ट कराया जाता है एसोसिएटिव लर्निंग वाला, तो वो बिल्कुल सामान्य व्यक्तियों की तरह परफॉर्मेंस करते हैं। इसका मतलब कि इस टेस्ट में मेमोरी का रोल नहीं है, स्मृति का इसमें कोई भूमिका नहीं है। यहाँ पर करना क्या है असल में कि आपने जो सारे बिहेवियर सीखे हैं कि कौन सा इशारा किस कलर से जुड़ा हुआ है, जब आपको कोई कलर बोला जाए तो आपको वो जो दिमाग में नौ इशारे हाथ के आपने याद किए हुए हैं उसमें से सही वाले का चुनाव करके आपको दर्शाना है। और यहीं पर गलती होती है frontal lobe पेशेंट से, वो उतने सारे ऑप्शंस में से सही वाला ऑप्शन चुनकर नहीं बता पाते हैं। यहाँ समस्या होती है, न कि याददाश्त की समस्या। Frontal lobe पेशेंट्स में टेम्पोरल मेमोरी की भी समस्या देखने में आती है। टेम्पोरल मेमोरी यानी टाइम संबंधी मेमोरी, कौन चीजें कब हुई हैं, घटनाक्रम किस क्रम में हुआ है, ये समझने की दिक्कत। ऐसे कई सारे test Brenda Milner, Phil Corsi और गेब्रियल लेनर्ड ने किए थे 1991 में। इन्होंने एक अनोखा टेस्ट बनाया था मेमोरी चेक करने का, जिसे उन्होंने कहा रिसेंसी मेमोरी टेस्ट, यानी हालिया घटी चीजों के लिए आपकी याददाश्त कैसी है ये चेक करने का तरीका। इसमें ये जो भी प्रयोज्य होते थे उन्हें कई सारे कार्ड्स दिखाते थे, हर कार्ड पर दो शब्द लिखे होते थे।
और कुछ कार्ड्स के बाद फिर एक कार्ड आता था जिसपे भी दो शब्द होते थे, पर उन दो शब्दों के बीच में प्रश्नवाचक चिन्ह बना होता था। और इस कार्ड पर फिर व्यक्ति को बताना होता था कि लिखे गए दो शब्दों में से कौन सा शब्द अभी उन्होंने तुरंत का देखा हुआ है, अभी हालिया देखा है, यानी कि पहले के कार्ड्स पर आया रहा होगा। अब कुछ कार्ड्स ऐसे होते थे जिसमें जो दो शब्द होते थे उसमें से एक ही पहले आया था और एक आया ही नहीं था। तब तो ये बहुत आसान टेस्ट हो जाता है, सिर्फ़ पहचानना है कि हाँ ये वाला शब्द देखा है, क्योंकि दूसरा शब्द आया ही नहीं था पहले। ऐसे टास्क में frontal lobe वाले पेशेंट्स भी बिल्कुल सामान्य लोगों की तरह व्यवहार करते हैं, वो आराम से उस शब्द को पहचान लेते हैं। लेकिन कुछ कार्ड्स में जो दो शब्द आए होते हैं, वो दोनों ही अभी थोड़ी देर पहले दिखाए गए थे दूसरे कार्ड्स में। लेकिन एक शब्द थोड़ा और पहले दिखाया गया था, मान लीजिए दस कार्ड पहले दिखाया गया होगा, और दूसरा शब्द था जो कि थोड़ा ही पहले आया होगा, मान लीजिए तीन कार्ड पहले आया होगा। और यहाँ फिर पेशेंट से कहा जाता है कि इन शब्दों में कौन सा आपने एकदम तुरंत देखा है, अभी जल्दी का देखा हुआ है। तो उन्हें वो वाले शब्द का नाम लेना होगा जो तीन कार्ड पहले दिखाया गया था कि ये अभी मैंने और रिसेंट में देखा है। लेकिन ऐसे टास्क में फिर frontal lobe वाले पेशेंट्स सही परफॉर्म नहीं कर पाते, जिससे ये पता चलता है कि यहाँ पहचानने में गलती हो रही है, ऐसा नहीं है, वो क्रम नहीं याद कर पा रहे हैं कि कौन सा वर्ड किस क्रम में आया। ये दिक्कत जो है देखा गया है कि लेफ्ट hemisphere में frontal lobe के damage से और राइट hemisphere में frontal lobe के damage से थोड़ा सा डिफरेंस देखा जाता है। कुछ शोधकर्ताओं ने शब्दों के बजाय कार्ड्स पर तस्वीरें दिखाई, जहाँ जहाँ दो शब्द आ रहे थे वहाँ पे दो तस्वीरें दिखा के ये टेस्ट किया और देखा गया है कि जब आपके लेफ्ट frontal lobe में damage होता है तो आपका टेम्पोरल मेमोरी शब्दों के लिए प्रभावित होती है। वहीं अगर राइट frontal lobe में damage होगा तो आपकी जो पिक्चर्स की मेमोरी है, जिस टेस्ट में तस्वीरें दिखाकर करते हैं, उसमें आप ज्यादा पुअर परफॉर्म करेंगे। इसी तरह पेट्राइड्स और मिलनर ने 1982 में एक प्रयोग किया जिसमें उन्होंने सब्जेक्ट्स को कुछ कार्ड्स का समूह दिया और हर कार्ड में कुछ 12 तरह के उद्दीपक थे। अब ये 12 चीजें शब्द भी हो सकते थे या इस प्रयोग का एक दूसरा वर्जन भी है जिसमें वो 12 चीजें जो होती थी वो तस्वीरें होती थी। अभी हम लोग शब्द वाला ही एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। तो जो भी कार्ड है, हर एक कार्ड में वही 12 शब्द रहेंगे, लेकिन हर कार्ड में उनकी लोकेशन जो है वो चेंज कर दी जाएगी, मतलब वो शब्द उसी स्थान की जगह किसी दूसरे स्थान पर आएगा, पर पूरे कार्ड पे वही सेम 12 शब्द हर कार्ड में रहेंगे।
अब इस काम में क्या करना होता था, जो हमारे सब्जेक्ट्स थे, उन्हें अपनी मर्ज़ी से पहले कार्ड में कोई भी शब्द चुन लेना है और बताना है कि ये शब्द। फिर अगला कार्ड लेना है और अगले कार्ड में जो शब्द चुन चुके हैं उसको छोड़ के कोई और शब्द चुनना है। कोई भी और चुन सकते हैं, लेकिन जो आप चुन चुके हैं पहले, उस वर्ड को आप फिर दोबारा नहीं सिलेक्ट कर सकते। अब करेंगे तो एरर हो जाएगी। तो उसको छोड़ के फिर आपको दूसरा कोई वर्ड चुनना है। वो चुन लिया तो फिर आप तीसरा कार्ड लेंगे। अब वो दोनों शब्दों को छोड़ के कोई भी और तीसरा वर्ड आप चुन सकते हैं और इसी प्रकार से इसी क्रम में करते जाना होता है। अब ये टास्क जो है काफ़ी सिंपल है एक नॉर्मल पर्सन के लिए, लेकिन एक frontal lobe damage पर्सन के लिए ये टास्क जो है काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। और देखा गया है कि जिनके लेफ़्ट frontal lobe में damage है, वो न ये शब्द वाले कार्ड्स पे ठीक से कर पाते हैं प्रदर्शन, न ही अगर पिक्चर वाले कार्ड्स भी दिए जाते हैं जिसमें बारह पिक्चर्स होती है, उनकी लोकेशन चेंज होती रहती है और पिक्चर चूज़ करनी होती है, उसमें भी वो सही नहीं कर पाते। जबकि अगर सिर्फ़ राइट frontal lobe में damage है तो सिर्फ़ पिक्चर वाले टास्क में प्रॉब्लम होती है, जो शब्दों वाला कार्ड रहता है उसमें उन्हें कोई दिक्कत नहीं होती। तो पेट्राइट्स और मिलना ने बताया कि न सिर्फ़ हालिया मेमोरी इनकी खराब होती है रिसेंसी टेस्ट में जैसे हमने देखा, बल्कि वैसे टास्क जिसमें कि बाहरी डिमांड कुछ नहीं है, जिसमें आपको अपनी मर्ज़ी से चुनाव करनी चीज़ें, अपनी मर्ज़ी से रणनीति बनानी है, स्ट्रेटजी बनानी है और उसके हिसाब से फॉलो करना है, वैसे टास्क में भी ऐसे लोग सही से परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। जब ऐसे लोगों से बाद में पूछा गया कि ये टास्क करने में क्या आपने कोई रणनीति लगाई थी, क्या आपने कोई स्ट्रेटजी बना के चला था, तो ज़्यादातर frontal lobe वाले पेशेंट्स बोलते हैं कि नहीं, मेरा कुछ ऐसा खास स्ट्रेटजी नहीं था। जो कुछ लोग बोलते हैं कि हाँ मैंने स्ट्रेटजी बनाई थी, वो बड़ी बेकार तरह की स्ट्रेटजी होती है जो बताते हैं, और वो भी उन्होंने नियम पूर्वक सही से हर कार्ड के लिए नहीं फॉलो की होती है। स्ट्रेटजी का मतलब जैसे मान लीजिए उन्होंने सोचा कि अच्छा बारह वर्ड्स हैं, इसमें कुछ जानवरों के वर्ड्स हैं, कुछ इंसानों का नाम दिया हुआ है, कुछ सामानों का नाम दिया है, तो चलो पहले एक एक करके पहले सारे जानवरों का नाम करते हैं। तो अभी ये कार्ड का, काम इजी हो जाता कि पहले आपने मान लीजिए कुत्ता पढ़ा एक कार्ड में, दूसरे में आपने फिर बिल्ली बोला, तीसरे में घोड़ा बोला, तो इस तरह से जानवरों का जब खत्म हो जाता फिर आप सामानों का नाम लेना शुरू करें। तो कुछ इस तरह की स्ट्रेटजी बना के करने से ये कार्ड का टेस्ट और इजी हो जाता। लेकिन ऐसा frontal lobe वाले पेशेंट्स कोई स्ट्रेटजी नहीं बना के चलते हैं, और बनाते भी है तो बहुत ही बेकार सा लॉजिक उसका होता है और वो भी वो ठीक से नहीं फॉलो करते हैं। तो यहाँ भी पता चलता है कि यहाँ स्ट्रेटजी बनाने की समस्या है। frontal lobe damage होने से strategy formation में दिक्कत आती है। यहाँ भी याददाश्त की बात नहीं है, क्योंकि frontal lobe वाले पेशेंट्स जो कि जाने ही जाते हैं कि उनकी याददाश्त खराब होती है, उनको जब ये टेस्ट कराया गया तो वो बिल्कुल नॉर्मल पर्सन की तरह इसमें परफॉर्म किए। यानी याददाश्त की समस्या की वजह से ये टेस्ट खराब हो रहा होगा, ऐसा नहीं है। frontal lobe पेशेंट्स इस स्ट्रेटजी नहीं बना पाते जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है।
एक बहुत ही रोचक परिवर्तन जो frontal lobe में damage होने से देखने में आता है, वो है सोशल और सेक्सुअल बिहेवियर में बदलाव। सामाजिक व्यवहार व्यक्ति का बदल जाता है और उसका सेक्सुअल बिहेवियर जो है उसमें भी चेंज देखने में आता है। इसका बहुत अच्छा उदाहरण है phineas gage का। ये बहुत ही फ़ेमस केस है जो पहली बार जॉन हार्लो ने 1868 में रिपोर्ट किया था। gage एक डायनामाइट वर्कर थे और काम करने के दौरान एक डायनामाइट का एक्सप्लोजन हुआ, एक धमाका हुआ और उससे पास में पड़ी हुई एक लोहे की छड़, एक iron rod इनके सिर में से होकर गुजर गई। आश्चर्य की बात यह है कि जब इनको उठाकर हॉस्पिटल ले जाया जा रहा था उस दौरान और जब ये rod इनके सर से होकर गुजरी, जैसा कि यहाँ तस्वीर में दिखाया जा रहा है किस पोजीशन में गई थी, उस समय भी इनको बेहोशी नहीं हुई, ये पूरे होशो हवास में थे। ये लोहे की छड़ जो थी एक मीटर लंबी और करीब तीन सेंटीमीटर चौड़ी थी। तो ये बच तो गए, इनकी जान बच गई, लेकिन इस एक्सीडेंट के बाद इनके व्यवहार में काफ़ी परिवर्तन आया। और जॉन हार्लो, जिन्होंने इनके केस के बारे में विस्तार से बताया है, उन्होंने बताया कि एक्सीडेंट के पहले ये एक औसत बुद्धिमत्ता वाले व्यक्ति थे, एनर्जेटिक थे, काम अच्छी तरह से करते थे, लेकिन इनकी personality में कुछ ऐसा परिवर्तन आया, इनका व्यक्तित्व कुछ ऐसा बदला इस एक्सीडेंट के बाद कि व्यवहार इनका बहुत अलग हो गया और लोग इनसे कटने लगे। इनके अंदर जो, या किसी भी इंसान के अंदर कहें, जो एक जानवरी प्रवृत्ति होती है, जो कि समाज की सभ्यता के हिसाब से और जो भी जैसा बर्ताव आपको जिस परिस्थिति में करना चाहिए, जो हम लोग करते हैं और अपने जो जानवरी प्रवृत्तियाँ हैं उसको नियंत्रण में करके रखते हैं, वो चीजें एक तरह से लगा कि इनके अंदर खत्म हो गई हैं। इन्हें जब मन आता ये कहीं भी बहुत ज्यादा क्रोध में आ जाते, तैश में आ जाते थे, लड़ने लगते थे, किसी को इज्जत सम्मान नहीं देते थे, कभी-कभी बहुत ही अश्लील हरकतें करने लगते थे बिना परिस्थिति देखे, समय और जगह देखे, और अपने ऊपर नियंत्रण रखना इनके लिए मुश्किल हो गया था। इनके व्यवहार या इनकी जो इच्छा अंदर हो रही है मन में कुछ भी करने की, वो ये कर डालते थे, दूसरों की न सलाह सुनते थे न परिस्थिति को आंकते थे, जो मन में आता कर देते थे, जैसे कि कोई एक जानवर करता हो जिसे ये नहीं पता कि वो समाज में रहता है और उसे क्या कब करना चाहिए। इसी तरह देखा गया कि इनका व्यवहार काफी बचकाना हो चुका था, बच्चे की तरह जो भी इनको मन में आता ये कर देते थे और सोचते नहीं थे कि परिणाम क्या होगा चीजों का। वर्ष 1900 से लेकर 1950 तक कई सारे शोधकर्ता काफी इंटरेस्टेड रहे ये देखने में कि अगर brain में कहीं damage होता है तो उसका व्यक्तित्व पर यानी personality पर कैसे प्रभाव पड़ता है।
और ये पाया गया कि orbitofrontal cortex का जो एरिया है, वहाँ damage होने से व्यक्तित्व में कुछ नाटकीय परिवर्तन आते हैं, वैसे जो कि डोर्सोलेटरल हिस्से में damage होने से नहीं होते हैं। हालाँकि इसमें भी damage होने से काफी प्रभावी अंतर देखने में मिलते हैं, लेकिन उतने अजीब या नाटकीय नहीं जितने कि orbitofrontal cortex में damage होने से दिखाई देते हैं। frontal lobe में damage होने से personality पे कई तरह के असर देखने में आते हैं, पर दो खास कैटेगरी या दो खास तरह के लक्षण जो देखे गए हैं वो है pseudodepression और pseudopsychopathy. स्यूडो मतलब होता है नकली, कृत्रिम। तो pseudodepression या नकली तरह का अवसाद, कृत्रिम अवसाद और pseudopsychopathy, ये दोनों देखने में आते हैं। ब्लूमर और बेंसन ने ये शब्द दिए हैं, ये नामकरण किया उन्होंने pseudodepression और pseudopsychopathy. देखा जाता है कि pseudodepression किस तरह से प्रदर्शित होता है, जैसे डिप्रेशन के लक्षण होते हैं वैसे ही दिखाई देता है, लेकिन pseudodepression नाम क्यों है, कृत्रिम डिप्रेशन नाम क्यों है? क्योंकि ये डिप्रेशन के जो प्रोसेस होता है या जिस कारण से डिप्रेशन नॉर्मली होता है, ये उसकी वजह से नहीं है, ये frontal lobe में damage की वजह से है। तो pseudodepression में लक्षण लगभग वैसे ही होते हैं जैसे डिप्रेशन में दिखाई देते हैं कि व्यक्ति जो है उसे किसी भी चीज से फर्क पड़ना बंद हो जाता है, बाहरी तौर पे वो भावनात्मक तौर पे बिल्कुल सादा दिखेगा, कोई प्रतिक्रिया नहीं देगा भावनात्मक तौर पे, लगेगा कि उसे किसी चीज से कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, किसी काम को प्रारंभ करने की हिम्मत नहीं करेगा, प्रयास नहीं करेगा, उसके सेक्सुअल इंटरेस्ट में भी कमी आ जाती है, बाहरी तौर पे कोई भावनाएँ प्रदर्शित नहीं करेगा, बहुत ही कम बोलेगा या बिल्कुल भी नहीं बोलेगा। उसके विपरीत अगर हम देखें pseudopsychopathy में क्या होता है, तो pseudopsychopathy में व्यक्ति बहुत ही बचकाना या अपरिपक्व व्यवहार दर्शाता है, उसे खुद पर कोई नियंत्रण नहीं रहता, कोई अंकुश नहीं रखता खुद पर, बहुत ही कोर्स लैंग्वेज में बात करता है, बहुत ही कड़े शब्दों में या कह लीजिए बहुत ही ज्यादा डायरेक्ट वे में बात करता है, उसके बात में मुलायमियत नहीं रहती, एक सभ्य सौम्य रूप से वो बात नहीं करता। और सेक्सुअल बिहेवियर भी बहुत प्रोमिस्कियस हो जाता है, बहुत ही अश्लीलता या बहुत ही खुले रूप से सेक्सुअल बिहेवियर दर्शाना, इस तरह की चीजें ये करने लगते हैं। इनके अंदर बहुत ही शारीरिक गतिविधि बढ़ जाती है, बहुत तेज तेज चलना, बोलना, ये सब चीजें इनके अंदर दिखाई देंगी। और सामाजिक नियमों का पालन करना, समाज के अनुरूप कार्य करना, ये चीजें ये नहीं दिखाते हैं। ब्लूमर और बेंसन ने बताया कि ये सारे जो लक्षण हैं ये सिर्फ बाइलेटरल फ्रंटल damage होने पर ही दिखाई देते हैं, यानी pseudodepression और pseudopsychopathy के लक्षण तभी दिखते हैं जब दोनों ओर के frontal lobe damage हुए हों, लेफ्ट hemisphere और राइट hemisphere दोनों के ही damage हुए हों। इसका ये मतलब नहीं है कि सिर्फ एक तरफ का frontal lobe damage होगा तो ये लक्षण नहीं दिखाई देंगे, दिखाई देंगे पर कम, उतने ज्यादा गंभीर रूप से नहीं जितना कि अगर दोनों तरफ damage हो तो।
देखा गया है कि pseudodepression खासकर तब दिखाई देता है जब frontal lobe में, लेफ्ट frontal lobe में damage हुआ हो, बाएं तरफ के अग्रपाली में damage हुआ हो। जबकि pseudopsychopathy तब दिखाई देता है जब दाएं तरफ के frontal lobe में, राइट frontal lobe में, यानी दाहिने अग्रपाली में damage हुआ हो। सोशल और सेक्सुअल बिहेवियर में कमी ऐसे भी देखी जा सकती है कि उन व्यक्तियों में जिनमें frontal lobe में लेशन हुआ है, damage हुआ है, उनमें सेक्सुअल बिहेवियर असामान्य किस्म का हो जाता है। जैसे पब्लिक मास्टरबेशन, पब्लिक में मास्टरबेशन या हस्तमैथुन करना, ये दिखाई देने लगता है इनके अंदर। इस क्यों ऐसा होता है? क्योंकि orbitofrontal cortex जो है वो हमारे समाज में रहने के नियम कायदों के अनुरूप हमारे बिहेवियर को, यानी बाहरी कारकों के आधार पे हमारे बिहेवियर को नियंत्रित करता है। पर क्योंकि उसमें damage हो जाता है तो ये हमारे अंदर जो भी हम खुद पर नियंत्रण रखते थे, समाज के अनुरूप कार्य करते थे, परिस्थिति के हिसाब से चीजें करते थे, वो कंट्रोल हमारा छूट जाता है, इसलिए हम कहीं पर भी इस तरह के व्यवहार करने लग जाते हैं। सेक्सुअल बिहेवियर की फ्रीक्वेंसी नहीं इफेक्ट होती, कितनी बार कोई सेक्सुअल बिहेवियर कर रहा है उसकी आवृत्ति क्या है वो नहीं परिवर्तित होती है इसमें, लेकिन जो है गलत परिस्थितियों में गलत लोगों के साथ में ये सेक्सुअल बिहेवियर करने लग जाते हैं अगर orbitofrontal cortex में damage हुआ हो तो। वहीं अगर dorsolateral cortex में damage हुआ हो तो सेक्सुअल इंटरेस्ट ही खत्म हो जाता है या काफी कम हो जाता है। ऐसा नहीं है कि ऐसे व्यक्ति शारीरिक तौर पे सेक्सुअल बिहेवियर करने के लिए सक्षम नहीं होते, शारीरिक तौर पे वो सक्षम है, पर उन्हें इंटरेस्ट ही नहीं रह जाता, उन्हें कोई रुचि नहीं रह जाती है सेक्सुअल बिहेवियर में। अगर उन्हें सेक्सुअल बिहेवियर में डाला जाए, उन्हें करवाया जाए स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से, तो वो कर लेंगे, लेकिन उन्हें इंटरेस्ट खत्म हो जाता है इस चीज में। वहीं अगर सोशल बिहेवियर की बात करें तो सोशल बिहेवियर चेक करने के लिए कई सारे एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं बंदरों के ऊपर। बंदर भी आप जानते हैं कि सामाजिक प्राणी हैं, वो एक झुंड में रहते हैं और जिस झुंड में रहते हैं उसमें बंदरों की अपनी एक पोजीशन होती है, एक उनका निश्चित रोल होता है, एक भूमिका होती है। उस झुंड का एक कोई मुखिया बंदर होता है और बाकी लोग भी उसी क्रम में, जैसे मुखिया से जस्ट नीचे, फिर उसकी और नीचे के क्रम में, इस तरह से एक हायरार्की, एक क्रम क्रम बना होता है जिसके अनुसार वो झुंड में रहते हैं। तो एक अध्ययन में देखा गया, और कई सारे ऐसे अध्ययन हुए हैं जिसमें कई सारे बंदरों के समूह से उनके मुखिया को निकाल कर ले गए और मुखिया जो है इसको डोमिनेंट मेल या अल्फा मेल भी कहते हैं, उसका इन्होंने frontal lobe हटा दिया, जो प्रयोगकर्ता थे, एक्सपेरिमेंटर्स थे, उन्होंने उनका frontal lobe हटा दिया। हटा के ऑपरेशन करके उनको फिर से उन्हीं अपने ग्रुप में डाल दिया बंदरों को। तो अभी तक वो डोमिनेंट मेल थे, वो हेड थे, सरदार थे, मुखिया थे अपने झुंड के। पर कुछ दिन में देखा गया कि वो अपने पद से हटा दिए गए और किसी और बंदर ने उनकी जगह ले ली और ये अपने समूह के एकदम निचले क्रम में चले गए और कुछ समय बाद इनकी मृत्यु भी हो गई। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि frontal lobe में damage होने की वजह से आपका सोशल बिहेवियर बदल जाता है और सोशल बिहेवियर, सामाजिक व्यवहार आपका बदलेगा तो उसके हिसाब से आपकी समाज में परिस्थिति भी बदलती है। और जब आप बिल्कुल निचले स्तर पे धकेल दिए जाएँ सामाजिक क्रम में तो आप अलग पड़ जाते हैं, असहाय पड़ जाते हैं और लोग फिर आपको ध्यान नहीं देते और फिर संभावित है कि आपकी मृत्यु भी हो जाए क्योंकि आपको ठीक से पालन पोषण नहीं मिल रहा है, कोई आपकी सहायता नहीं कर रहा है, तो ये चीजें हो जाती हैं। जाहिर सी बात है कि इंसान में इतना नाटकीय परिवर्तन तो नहीं दिखेगा, लेकिन सामाजिक व्यवहार में परिवर्तन ऐसा मिलता जुलता ही होता है इंसानों में भी अगर frontal lobe में damage हो जाए, जैसा कि बंदरों में देखा जा सकता है। इस टेबल में अभी तक frontal lobe syndrome part one और पार्ट टू में आपने जो भी लक्षण देखे वो सारे लक्षण शॉर्ट में यहाँ पे समराइज किए हुए हैं। वो लक्षण brain में यानी frontal lobe में कहाँ damage होने से, किस एरिया में damage होने से दिखेंगे, वो भी चीजें दी हुई हैं। और उनसे संबंधी जो बेसिक रेफरेंसेस या जो बेसिक अध्ययन हुए हैं जिनसे ये बात सामने आई है, उनकी इंफॉर्मेशन भी यहाँ पे शॉर्ट में दी हुई है। चलिए आखिर में देख लेते हैं कुछ डिसऑर्डर्स जो हमारे frontal lobe को प्रभावित करते हैं। एक डिसऑर्डर जो आप बहुत परिचित होंगे इस नाम से है सीजोफ्रेनिया। सीजोफ्रेनिया में डोपामीन नामक न्यूरोट्रांसमीटर की प्रॉब्लम हो जाती है, जिसकी वजह से ये बीमारी के लक्षण सामने आते हैं और ये काफी हद तक frontal lobe को प्रभावित करते हैं, यानी अग्रपाली को प्रभावित करते हैं। देखा गया है कि अग्रपाली में खून का प्रवाह, रक्त संचार जो है वो कम पड़ जाता है सीजोफ्रेनिया में और frontal lobe के सेल्स मरने लगते हैं, उनका ह्रास होने लगता है, जिसका कुछ रोल है सीजोफ्रेनिया के लक्षणों में। सीजोफ्रेनिया वाले पेशेंट्स frontal lobe टेस्ट करने के जो भी अलग-अलग प्रकार के परीक्षण आते हैं उन सब में बहुत ही खराब परफॉर्मेंस करते हैं, उनका प्रदर्शन काफी खराब रहता है और आई movement का भी कंट्रोल इनका बहुत सही नहीं रह जाता, उसमें भी अनियमितता दिखती है, असामान्यता दिखती है। जबकि ये लोग अगर कुछ पराइटल lobe चेक करने के लिए जो टेस्ट होते हैं वो अगर करें तो उस पर बिल्कुल नॉर्मल व्यवहार करते हैं, लेकिन frontal lobe वाले टेस्ट जो होते हैं उसमें इनका परफॉर्मेंस खराब हो जाता है।
इसी तरह अगला डिसऑर्डर जो है वो है पार्किंसंस डिजीज, जो एक movement रिलेटेड डिसऑर्डर है। ये अक्सर ओल्ड एज में होता है, 60 प्लस की एज में अक्सर होता है। हालाँकि बहुत कम केसेस होते हैं जिसमें ये 40 की एज से भी शुरू हो सकता है। इसमें movement रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती हैं, बॉडी के अलग अलग पार्ट्स को मूव करने में दिक्कत आने लगती है, क्योंकि movement कंट्रोल करने वाला हमारा जो मिड brain का हिस्सा है सब्सटेंशिया नाइग्रा, वहाँ के डोपामीन बनाने वाले सेल्स मरने लगते हैं। हालाँकि ये सेल्स जो हैं ये कॉर्डेट न्यूक्लियस को प्रोजेक्ट करते हैं, यानी वहाँ इंफॉर्मेशन भेजते हैं, पर ये prefrontal cortex को भी इनडायरेक्ट तरीके से इन्फ्लुएंस करते हैं। पार्किंसंस डिजीज के पेशेंट्स में देखा जाता है कि उनके चेहरे पर एक्सप्रेशंस नहीं आते, उनका चेहरा मास्क जैसा लगता है, ज्यादा एक्सप्रेशंस नहीं आते, क्योंकि movement वाला डिसऑर्डर है ये, और फेशियल एक्सप्रेशन में भी चेहरे की मांसपेशियों का movement हो रहा है तो वो भी कम पड़ने लगता है, नहीं हो पाता है। इसकी वजह से इनके चेहरे पे बहुत एक्सप्रेशंस नहीं दिखाई देते। और जैसा हमने देखा कि frontal lobe वाले patients Wisconsin card sorting test सही तरह से नहीं कर पाते हैं, वैसे ही देखा गया है कि पार्किंसंस डिजीज वाले पेशेंट्स भी ये टेस्ट सही परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर या चयापचयी क्रिया से संबंधित एक विकार है जिसे कहते हैं कॉर्साकॉफ syndrome. कॉर्साकॉफ syndrome जो है हमारे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का एक डिसऑर्डर है, जो कि अक्सर क्रॉनिक अल्कोहलिज्म से जुड़ा होता है। जो लोग बहुत ज्यादा शराब पीते हैं उनमें ये समस्या हो सकती है। कॉर्साकोफ syndrome में होता क्या है कि बहुत ज्यादा शराब पीने की वजह से हमारे डोर्सोमीडियल थैलेमस में damage हो जाता है। ये वो हिस्सा है थैलेमस का जो frontal cortex को यानी हमारे frontal lobe को इंफॉर्मेशन भेजता है। कॉर्साकोफ syndrome से ग्रस्त पेशेंट्स भी विस्कॉन्सिन कार्ड सॉर्टिंग टेस्ट में खराब प्रदर्शन करते हैं और दूसरे अन्य टेस्ट में भी, जैसे जो स्पेशल मेमोरी के टेस्ट हैं या डिलेड रिस्पॉन्स के टेस्ट हैं। इसी तरह एक समस्या है ड्रग एडिक्शन, नशे की लत। नशे की लत यानी खराब परिणाम आने पर, खराब तरह के लक्षण आने पर भी आप ड्रग्स लेना या नशा जो कर रहे हैं उसकी वस्तु लेना आप छोड़ नहीं पाते हैं, इसी को ड्रग एडिक्शन कहा जाता है। ड्रग एडिक्ट्स में दिखता है उनके व्यवहार में कि वो बहुत ही आक्रामक हो सकते हैं, जैसा जो मन आया वैसा कर दिया, ज्यादा सोच विचार नहीं करते हैं, और इस तरह के व्यवहार जो हैं ये दिखाई देते हैं इनके अंदर, जो कि एक frontal lobe damage वाले पेशेंट्स में दिखाई देंगे। अध्ययनों से पता चला है, जो भी इमेजिंग स्टडीज होती हैं जैसे एमआरआई, पीईटी स्कैन्स, ये सब जो अध्ययन होते हैं जिन्हें इमेजिंग स्टडीज कहते हैं, इनसे पता चलता है कि ड्रग एडिक्ट्स में उनके orbitofrontal cortex में प्रॉब्लम दिखती है, जहां पे खून का बहाव सही तरह से नहीं होता। और ये खासकर तब दिखाई देता है जब ये विड्रॉल फेज में रहते हैं, यानी इन्हें जो नशा करते हैं वो नहीं मिल रहा है और उसकी वजह से इनके अंदर कुछ लक्षण आ रहे हैं।
ये तब भी दिखाई देता है जब ये लंबे समय से नशे की वस्तु से दूर है, नशा नहीं कर रहे हैं, काफी समय से छोड़ने की प्रक्रिया में हो सकते हैं, उस टाइम भी ये दिखता है कि orbitofrontal cortex में ब्लड का फ्लो सही तरह से नहीं हो रहा है। साथ ही ड्रग एडिक्शन कुछ वैसे लक्षणों से भी जुड़ा हुआ है जो prefrontal cortex में damage की वजह से देखने में आते हैं, जैसे खराब डिसीजन मेकिंग। ऐसे पेशेंट सही तरह के निर्णय नहीं ले पाते, जिसकी वजह से ये अपने नशे की आदत से उबर नहीं पाते हैं। तो ये सारी चीजें दर्शाती हैं कि ये सारे डिसऑर्डर्स किसी न किसी तरह से frontal lobe से जुड़े हुए हैं और frontal lobe में damage होने की वजह से या इन डिसऑर्डर्स की वजह से उन एरियाज में damage होता है। तो frontal lobe syndrome part one और पार्ट टू में मिलाकर आपने देखा कि frontal lobe के अलग-अलग हिस्सों में अगर damage हो जाए तो क्या लक्षण देखने में आएंगे, और ये आपको तब बेहतर क्लियर होगा जब आपको पता हो कि अलग-अलग frontal lobe के जो हिस्से हैं उनका फंक्शन क्या है, जो कि आप frontal lobe फंक्शंस वाले वीडियो में पहले समझ सकते हैं। Thank you.